हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब लोग आज हम आपको बताएंगे जो हमारी सलवार है वो पोचा को पीछे से किसी क्यों है उसमें चुन्नटे क्यों आपके हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हमारा पोचा है इसको ऐसे फोल्ड करेंगे और यह जो हमारा स्टीच करेंगे 6 इंच पे यह देखिए 6 इंच पे मारक करेंगे हमें 6 इंच का पोचा त्यार करना है इसके बाद नीचे से हम प्लेंगे 7 इंच पयदे 6 इंच से इंच पे носप्लाग बदोम इनelnों प Eagles ओं Lag गाएंगे तब तक आपने अगर हमारी वीडियो को थोड़ा सा भी पसंद किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए गा लाइप कीजिए गा शेर कीजिए गा यह देखिए हमने इहाँ पे सिलाई लगा दी है उसके बाद यहां से सिलाई लेते हुए हम इसको धागे को कट कर देंगे उसके बाद यह देखिए यहां से अब हम यह वाली सिलाई लगाएंगे यहां से अब हम यह वाली सिलाई लगाएंगे यह देखिए हम यहां से सिलाई लगा देते हैं तो आपको कोई भी सिलाई में जो प्रोब्लम है आप कोमेंट करके बता सकते हैं मैं उसके लिए पैसल वीडियो बनाऊंगी आपके लिए सो यह सिलाई हम लगा देते हैं यह देखिए हमें यहां से ऐसे करके यह सिलाई लगानी हो इसको कट कर देना है यह देखिए अब यहां से यह जो एक्स्टा फैब्रिक है इसको कट कर देना है इसको कट करके यह देखिए फ्रेंज हमने इस एक्स्टा फैब्रिक को कट कर दिया है कट कर देने के बार अब यह देखिए हमें इस तरह से ऐसे मोड के यहां से यह फैब्रिक कट कर देना यह जो हमारी यह चोट सी बनते है ना यह पिछे की तरफ यही निकल के आती है सो हमें इसको यहां से कट कर देना है अब देखिए अब इसको यहां से ऐसे कट करके वीडियो को प्लीज ध्यान से देखिएगा कट कर दिया अब हम इसको फिनिशिंग दे देंगे फिनिशिंग देने के बाद हम यहाँ पे सिलाई लगाएंगे ताकि जो हमारा काम है वो मजबूत हो जाए इसके बाद यह देखिए हमने यहाँ पे सिलाई लगा ली है अट कर देना है अब देखिए यहाँ से ऐसे सिलाई लगानी है यह देखिए अब देखिए सलवार को सिधा करने के बाद जो पोचा के पिछे से यह हैं यहाँ पे थोड़ी सी भी चुन्नट नहीं आई है नहीं पोचा पीछे की तरफ यह चोच से निकली हैं बिल्कुल फिनिसिंग के साथ सिलाई लगाई हैं बिना प्रैस के मैं आपको दिखा रही हूँ यह देखे थोड़ी सी भी चुनटे नहीं आई हैं तो आपको जो भी तिकत हो सिलाई में आप भू सकते हैं हर तरह की प्रब्लम हम आपको सॉल्व करके दिखाएंगे वीडियो को प्लीज लाइक जरू किजिएगा चैनल को सस्क्राइब किजिएगा थैंक यू फू वाचिंग फैंस थैंक यू सो मच प्लीज लाइक शेर सस्क्राइब